दीवाना मैं चला उसे ढूँढने बड़े प्यार से। तेरी याद बड़ी तड़पाए, मुझे रात को नींद न आए, ओ सुन मेरी सोनिए।
दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे फिल्म Pyar kiya to darna kya से जुड़े बहुत सारे unknown facts और उसके boxoffice परफॉर्मेंस के बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को पूरा देखते रहिए। Pyar kiya to darna kya एक रोमांटिक ड्रामा कॉमेडी फिल्म थी। इसको रिलीज किया गया था 27 मार्च 1998 को। इस फिल्म में हमें नजर आए थे salman khan, arbaaz खान, धर्मेंद्र, kajol, अंजना झावेरी और किरण कुमार। इस फिल्म का स्क्रीन प्ले और डायरेक्शन salman khan के छोटे भाई सोहेल खान ने किया था। फिल्म को प्रोड्यूस किया था सोहेल खान, बंटी वालिया और वासु भगनानी ने। फिल्म में म्यूजिक दिया था जतिन ललित, हिमेश रेशमिया और साजिद वाजिद ने। और लगभग 43 मिनट के लेंथ के टोटल 8 गाने इस फिल्म में रखे गए थे। फिल्म का म्यूजिक एल्बम सुपरहिट था और इसके लगभग सारे ही गाने लोगों के द्वारा काफ़ी पसंद किए गए थे। और इस फिल्म के गानों को 90s के one of the best evergreen song में काउंट किया जाता है। इस फिल्म का सबसे पॉपुलर गाना था ओ ओ जाने जाना, जिसमें गिटार पकड़े हुए शर्टलेस salman khan ने लोगों के बीच में धूम मचा दी थी। इसके अलावा कुछ और गाने जैसे दीवाना मैं चला, तुम पर हम हैं अटके यारा और इसका टाइटल सॉन्ग Pyar kiya to darna kya, इन सभी गानों को लोगों के द्वारा बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था।
ओ, ओ जाने जाना ढूंढे तुझे दीवाना सपनों में रोज आए।
फिल्म के गानों को कुमार सानू, उदित नारायण, अलका याग्निक, अनुराधा पौडवाल, कविता कृष्णमूर्ति और कमाल खान ने गाया था। और इस फिल्म का म्यूजिक एल्बम उस साल के one of the best selling music album में नंबर 1 पर था। अब बात करते हैं इस फिल्म के budget और boxoffice collection के बारे में। तो इस फिल्म का budget रखा गया था लगभग 7 करोड़ 75 लाख रुपए और उसने इंडिया में कलेक्शन किया था लगभग 18 करोड़ 6 लाख रुपए और वर्ल्ड वाइड में लगभग 33 करोड़ 36 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। और ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। और सन 1998 में boxoffice collection की रेस में यह 5वें नंबर पर थी। 1998 में पहले नंबर पर फिल्म थी कुछ कुछ होता है, दूसरे नंबर पर फिल्म थी प्यार तो होना ही था, तीसरे नंबर पर थी सोल्जर, चौथे नंबर पर थी बड़े मियाँ छोटे मियाँ और पांचवें नंबर पर थी Pyar kiya to darna kya. और 2 घंटे 42 मिनट के इस फिल्म को 6.7 आउट ऑफ 10 IMDb रेटिंग मिली हुई है। तो अब बात करते हैं इस फिल्म से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में। फैक्ट नंबर 1, इस फिल्म का एक बहुत ही पॉपुलर गाना ओ ओ जाने जाना, इस गाने के बाद से ही salman khan का बॉलीवुड में शर्टलेस आने का ट्रेंड शुरू हुआ था।
हालांकि salman khan अपनी सबसे पहली ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म मैंने Pyar kiya में भी हमें पहली बार शर्टलेस दिखाई दिए थे, लेकिन उस टाइम पर उनका चेस्ट पूरा क्लीन सेव नहीं था। हालांकि उस टाइम पर और भी काफ़ी सारे एक्टर्स बिना क्लीन सेव चेस्ट के शर्टलेस फिल्मों में हमें नजर आए थे, जैसे संजय दत्त, अनिल कपूर, अक्षय कुमार और सुनील शेट्टी। लेकिन सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में फिल्म Pyar kiya to darna kya के बाद से बॉलीवुड मूवीज में एक्टर्स के द्वारा क्लीन चेस्ट दिखाई देने का एक ट्रेंड शुरू हो गया था और salman khan के इस शर्टलेस वाले लुक को लोगों के द्वारा इतना ज़्यादा पसंद किया गया कि इसके बाद आगे आने वाली salman khan की हर एक फिल्म में salman khan हमें एक ना एक बार शर्टलेस ज़रूर दिखाई देते हैं। फैक्ट नंबर दो, फिल्म Pyar kiya to darna kya में दिखाया गया कॉलेज जहां पर kajol और salman khan पढ़ाई करते हैं। एक्चुअली फिल्म में दिखाए गए इस कॉलेज की शूटिंग मुंबई बोरीवली के माटुंगा में स्थित डॉन बॉस्को हाई स्कूल में की गई थी। इसके अलावा फिल्म के बहुत सारे सीन मुंबई के लोकल तथा मुंबई सिटी के कुछ दूर मुंबई और पुणे के बीच में लोनावला और खंडाला की खूबसूरत वादियों में शूट किए गए थे। जैसे लोनावला में फिल्म का टाइटल सॉन्ग Pyar kiya to darna kya को शूट किया गया था और इसी सेम जगह पर उन्नीस सौ सत्तानवे में आई बॉबी देओल और ऐश्वर्या राय की फिल्म प्यार हो गया का फीमेल वर्जन सॉन्ग मेरी सांसों में बसा है तेरा ही एक नाम को शूट किया गया था। इसके अलावा और भी बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग इन लोकेशन पर की गई थी।
तुम पर हम हैं अटके यारा, दिल भी मारे झटके।
फैक्ट नंबर तीन, फिल्म Pyar kiya to darna kya में salman khan के सजेशन से ही धर्मेंद्र को कास्ट किया गया था। एक्चुअली salman khan धर्मेंद्र के बहुत बड़े फैन हैं और धर्मेंद्र को बहुत मानते हैं और काफ़ी टाइम से सलमान धर्मेंद्र के साथ किसी फिल्म में काम करना चाहते थे, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा था। लेकिन फाइनली सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में धर्मेंद्र और salman khan हमें पहली बार फिल्म Pyar kiya to darna kya में एक साथ नजर आए थे और धर्मेंद्र का भी salman khan के लिए प्यार उनके इंटरव्यूज में देखा जा सकता है। एक्चुअली धर्मेंद्र भी salman khan को अपने बेटे की तरह ही मानते हैं और salman khan के लिए तो ऐसा सब जानते हैं कि वो एक बार किसी को अपने दिल से मान लेते हैं तो फिर उनके लिए कुछ भी कर देते हैं। और आगे भी salman khan ने धर्मेंद्र के साथ काम करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ा। जैसे सन 2007 में आई SHARUKH khan की फिल्म ओम शांति ओम का एक सॉन्ग दीवानगी दीवानगी, इस गाने में हमें बहुत सारे एक्टर्स और एक्ट्रेस नजर आए थे। इस गाने में भी salman khan धर्मेंद्र के साथ उन्हीं के सिग्नेचर स्टेप पर डांस करते हुए नजर आए थे। और इसके बाद salman khan धर्मेंद्र की फिल्मों में कैमियो रोल करने से भी पीछे नहीं हटे थे। जैसे सन 2011 में आई धर्मेंद्र की home production film tell me O Khuda में salman khan हमें एक कैमियो रोल में नजर आए थे। इसके अलावा सन 2018 में आई फिल्म यमला पगला दीवाना फिर से, इसमें भी salman khan धर्मेंद्र के साथ एक स्पेशल कैमियो रोल में नजर आए थे।
फैक्ट नंबर चार, फिल्म Pyar kiya to darna kya में salman khan और उनके दोनों भाइयों ने पहली बार किसी फिल्म में एक साथ काम किया था। जैसे इस फिल्म को डायरेक्ट किया था उनके छोटे भाई सोहेल खान ने और अरबाज खान kajol के बड़े भैया बने हुए नजर आए थे और salman khan भी पूरी फिल्म में उन्हें बड़े भैया बड़े भैया बोलकर ही बुलाते थे। लेकिन रियलिटी में अरबाज खान salman khan से डेढ़ साल छोटे हैं और सोहेल खान इसके पहले सन उन्नीस सौ सत्तानवे में अपनी एज ए डायरेक्टर पहली डेब्यू फिल्म औजार में भी salman khan को कास्ट कर चुके थे और इसके बाद भी सन उन्नीस सौ निन्यानवे में सोहेल खान ने अपनी फिल्म Hello brother में अपने दोनों भाइयों salman khan और अरबाज खान को कास्ट किया था। इसके बाद सन दो हज़ार दो में सोहेल खान ने एक्टिंग में अपना करियर आजमाने की कोशिश की और उन्होंने अपनी डेब्यू फिल्म मैंने दिल तुझको दिया को लिखा था, प्रोड्यूस किया था, डायरेक्ट किया था और एक्टिंग भी की थी। लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई थी। इसके बाद कई और फिल्मों में भी सोहेल खान ने एक्टिंग में अपना करियर आजमाने की कोशिश की थी, लेकिन उन्हें एक्टिंग में ज़्यादा सफलता नहीं मिल पाई और दो हज़ार दो के लगभग बारह साल बाद उन्होंने सन दो हज़ार चौदह में salman khan को एक बार फिर से कास्ट करके उनकी फिल्म जय हो को डायरेक्ट किया था। इसके अलावा अरबाज खान ने भी अपने करियर में केवल एक ही फिल्म को डायरेक्ट किया था, सन दो हज़ार बारह में आई salman khan की फिल्म दबंग टू को। और बतौर एक्टर वो salman khan के साथ काफ़ी सारी फिल्मों में नजर आए थे, जैसे तुमको ना भूल पाएंगे, गर्व, मैंने प्यार क्यों किया, दबंग, रेडी और भी बहुत सारी फिल्में। फैक्ट नंबर पाँच, इस फिल्म की स्टोरी पर काम चल रहा था तब उस टाइम पर इस फिल्म का नाम पहले जन्नत रखने वाले थे और इस फिल्म को अरबाज खान की जगह पर संजय दत्त को कास्ट किया जा रहा था। लेकिन बाद में सोहेल खान ने सोचा कि इस फिल्म में संजय दत्त की जगह पर अरबाज खान को कास्ट कर सकते हैं, जिससे पहली बार real life brother salman khan और अरबाज खान पहली बार स्क्रीन पर नजर आएंगे तो शायद लोग उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो फाइनली फिल्म में संजय दत्त की जगह पर अरबाज खान को कास्ट किया गया था और बाद में फिल्म के टाइटल के लिए सोहेल खान ने देखा कि उस टाइम पर फिल्मों के बड़े टाइटल लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, जैसे दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, हम आपके हैं कौन और ऐसे बहुत सारे। तो उन्होंने इस फिल्म का टाइटल जन्नत से बदलकर फिल्म मुगले आजम के एक बहुत ही फेमस गाने Pyar kiya to darna kya से इंस्पायर होकर रखा था। फैक्ट नंबर छः, इस फिल्म का एक बहुत ही पॉपुलर गाना ओ oo jane jana, जिसको salman khan के ऊपर फिल्माया गया था। एक्चुअली इस गाने को सिंगर कमाल खान ने लिखा था और सन उन्नीस सौ छियानवे में लंदन में इसको रिलीज़ किया था और वहाँ पर वो गाना सुपरहिट साबित हुआ था। हालांकि उस टाइम पर इस गाने के लिरिक्स में थोड़े बदलाव थे। गाने के लिरिक्स थे ओ oo jane jana घूमे तेरा दीवाना। इस गाने को salman khan और सोहेल खान ने अपनी आने वाली फिल्म Pyar kiya to darna kya के लिए रिजर्व किया था और गाने के लिरिक्स में थोड़ी चेंज करके ओ ओ जाना ढूंढे तुझे दीवाना इस गाने को अपनी फिल्म में इंक्लूड किया था।
और इसी गाने को भी कमाल खान ने गाया था। इसके अलावा सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में ही कमाल खान ने इसी गाने को लेकर अपना एक सोलो एल्बम भी रिलीज़ किया था। और इसके अलावा आगे भी कमाल खान ने बहुत सारी फिल्मों में गाने गाए थे। और सन 2005 में उन्होंने सनी देओल की फिल्म जो बोले सो निहाल से एक्टिंग में एज ए विलन अपना डेब्यू किया था। फैक्ट नंबर सात, इस फिल्म में salman khan और kajol को पहली बार एक साथ पेयर किया गया था। हालांकि इसके पहले सन उन्नीस सौ पंचानवे में salman khan और kajol फिल्म Karan arjun में एक साथ नजर आए थे, लेकिन इस फिल्म में kajol को SHARUKH khan के अपोजिट पेयर किया गया था। और इसके बाद सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई फिल्म कुछ कुछ होता है में भी salman khan और kajol हम एक साथ नजर आए, लेकिन इस फिल्म में भी kajol को SHARUKH khan के अपोजिट पेयर किया गया था। फैक्ट नंबर आठ, फिल्म Pyar kiya to darna kya से बॉलीवुड के जाने माने म्यूजिक कंपोजर हिमेश रेशमिया ने as a music director Bollywood में अपना डेब्यू किया था। उन्होंने इस फिल्म के लिए तुम पर हमें अटके यारा और इस फिल्म का टाइटल सॉन्ग Pyar kiya to darna kya को कंपोज किया था। इसके बाद salman khan ने हिमेश रेशमिया को अपनी चार और आने वाली फिल्मों में म्यूजिक डायरेक्ट करने का मौका दिया था। फिल्में थी सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई बंधन, उन्नीस सौ निन्यानवे में आई Hello brother और सन दो हज़ार में आई दुल्हन हम ले जाएंगे और कहीं प्यार न हो जाए। और इसके बाद से ही हिमेश रेशमिया बॉलीवुड में ये जो म्यूजिक डायरेक्टर एस्टेब्लिश हो गए थे। तो दोस्तों ये बात तो हुई Pyar kiya to darna kya movie के unknown facts के बारे में। तो ये movie आपको कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बने घंटे को बटन को भी दबा दीजिए, जिससे चैनल पर आने वाली नई movie के बारे में आपको पता लग सके। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए मूवीज़ के बारे में unknown facts के साथ।